अर्थमेटिक चाप्टर को लास्ट अपिक टक्सेशन यान मनी एक्षियन बात यो फर्मेट मा कॉशन सोदने चा कॉशन चा सिता बाउट अमेरिकन डॉलर्स अर्स 55,424 इर दा रेत अब डॉलर 1 इकल्स तो रस 108.25 अपर सम देज नैपाइली कॉरेंसी इस चांबल के uplift rätt ओ या शितासी बाँचा सित सा रस 8.25 िसले चाएL । आमेरिकन डालर स अमेरिकन डालर मा कंवर्ट अर्थे बाँचा ये को रटले उसो भाई, Rs. 108.25 equals to $1, Rs. 1 equals to 1 upon S to 55,424 Rs. equals to 1 upon U times एति गरे बने, आउचा 500 टुबेल डलार मतलब Rs. 55,424 को चे डलार एति हुदो राचा यो रेटले आमरो शुरू को यांचाल चा याई गोई How much American dollars did she buy को यांचाल चे? $512 हुनी बायो अब तेस बाची बन्चा, after some days नेपाली करेंशी is devaluated by 10% नेपाली करेंशी जाई 10% ले devaluated बहयो बन्चा येशको मतलब कियो बने, कुनाई दिन Rs. 5 मा, Rs. 5 मा चाई योटा म्यांगो पाइन थे कुनाई दिन चाई Rs. 5 मा योटा म्यांगो पाइन थे अब, अरको दिन फेरी, ते hin Rs. 5 मा, 5 उटा म्यांगो पाइन थाले हो बने युग केस बन्या चाहिं D-valuation को केस हो मतलब मेंगो को भ्यालू गाटियो कुमों इदिन? RS5 मा एॉटा मत्रे मेंगो पाइसं घ्र seventeen अरको दिन चाहिं फेरी RS5 मा 5 जटा मेंगो पाइसं दिज़ा हो मतलब मेंगो को भ्यालू चाहिं घाटिया हो अब येसमाना जुकिनी मैंगो को नम्मर बड़े आछा तेई पईसामा मैंगो को नम्मर बड़े आछा बननो को मतलब येसमान चाई डिभालुएशन बगो हो मैंगो को ब्यालू घटुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु रेवालुएशन रेवालुएशन को कल्छेब चाहिए क्लियर उनुँश अब येश माय उनुश अप्टर सम्देज नेपाली करेंशी इस डेवालुएटेट बाई 10% बन्चा पहला चाहिए 1 ब्रालाग मा 108.25 आरेश पाइन थो बने ये नीपालि करेंशी बाउन सखने भ四 बाई 10% अबार निपाली करेंशी डिवालोटीड बाईशेगे पाछी, सिता संगा बको 512 डॉलर चे, उसले निपाली करेंशी में फेरी सार्चे, बने 1 डॉलर इकल्स टु एती आरेस, तेसो बाई 512 डॉलर इकल्स टु आउसा 60,966.4 आरेस कोईशन आयायमा सँच्छा उसलाय फाइदा भगी गाटा भगी प्रोफीड भगी लास भहगी सवच्छा सुरू मा उसाग एती पैशाथेowma शपड़ या क्यालकोलेशन बाईशेगे पाची, सब वाईशे पैशेगे पाची याशनग अबाईशा आयप मोटैंख़ ही याथ अब युसको कल्ती में भगो पाईशा यो बने उसलाइ profit वर यो माइनस योगार दाउंच 5,542.4 यो चै उसको profit amount ला तेस्टी क्वेशन नमार टू राम संद्रा इज बिजनेस्मेन, ही बाउड गोल फ्रम चाइना, ही हाट सोल 100 तोला गोल एत आरे 6,000 पर तोला ही हाट पर्चे जोल इन चैने काथ पर तेस्ट नमार लाट यो पायो फ्रम ही बने नमार बन्च वाट स मार अजटी નેફાન્ા નેડલઅ ને નેજે નેફર્યાહે અહલ ને ? નેપાન્યમ ને નેભેડ૦ ને નેડરેઝગે . कस्टम ड्यूटी बनाचे, सर्विस चार्ज हो, गवर्मेंट लाई पे गरने चार्ज, बने 15% को रिट लेट लेट लेट, 15% अप यो गरे बने आऊंच, 11,620.75, यो चे, कस्टम ड्यूटी चार्ज पे गरच गवर्मेंट लाई, तेस ते सेकेंड नमर मा बन्च, वाट इस दा कस्ट प्राईस अफ 100 तोलाग गोल्ट वीथ बहर्मेंट बन्च, 13% देखोँछा, तेस वाई, 100 तोलाग गोल्ड को प्राईस एती, यो प्लास 13% अप यो गर्दा चे, प्राईस वीथ बहर्म् चाहिए एती आऊंच, येसमा कस्टम ड्यूटी जोर्या चाहिए अब थर्ड मा बन्चा वाटी इस दा सेलिंग प्राइस आफ 100 तोला गोल्ड येस माचाई शुरू मा चाइनीज मार्केट मा इसला ये थी पर्या थियो 13% ब्याट जोडे पची ये थी पर्यो तेस माचाई कस्टम ड्यूटी जोर नियो बने इसको सेलिंग प्राइस होंचा 99, इसलेज चाईनीज मार्केट बाट ये थी मा किन्नी सरकार ला है ट्याक्स भ्याट तिरे रह एधी प्रोफिट ना खायरा बेशनी बाणी ये थी माचा ये थी प्राइस हो तरा ये कोईशोन मा चा ये बिजनेश मैनले सहुत वाला सुनला है ये रिट ले बेचियो बनचा मतलब इसको प्रोफित अथ्वा लश कती हो, फाइंड आउट गॉर्णोस बनेया हुंते हो नी यो रेट काम लागती है। ला तोस्ते क्वेशन नमर थरी, Mr. Anil bought some American dollars for Rs. 5,40,000, exchange rate of $1 equals to Rs. 122 visit USA, unfortunately because of visa problem, he cancelled his trip, within a week, Nepali rupees is devaluated by 5%, he again exchanged his dollar to Nepali rupees after a week बंचा, आई नमर मा बंचा, how many dollars did he get with Rs. 5,40,000 बंचा, आई नमर मा बंचा, what is the new exchange rate after devaluation in Nepali rupees बंचा, थर्ड मा बंचा, how much did he gain or loss, फोर्थ मा, after devaluation of Nepali rupee, if the bank took 2% commission, how many rupees would he gain or loss बंचा, सब्बंदा पईले ख्याल गारने, $1 equals to Rs. 120,000 बंचा, अब 5,40,000 लाइचा, ए अमेरिकन डलर मा कनभड गारनोश बांचा, मिले सब्बंचा, Rs. 120 equals to $1, Rs. 1 equals to 1 upon $120, Rs. 5,40,000 equals to $1 upon $120, ताइम्स 5,40,000 आउचा, $4,500, तेशा, वह 5,40,000 Rs. को छे, $4,500, फर्स्ट को यांचा, यही हो, अब तेशपजी बंचा, विदीना उइक निपाली रुपी इज, डिवालुएटेड बाई 5%, मैंडे अगाडी, डिवालुएटेड ना, रिवालुएटेड को, the concept के रिवालुएटेड बाई शawan को घृबालुएटेड बाई को छो, devaluation बाई कोची, plus, revaluation बाई करची, minus, तेव किना हुन्छा, मैं लिवा गाडी, इज, इज,मपल दी शाक्योटेड बाई, רिपाली रुपी चैंऑ 5% ले devaluated उचा बंचा त्यसे वाई, 1 dollar equals to 120 plus 5 upon 100 plus 120 यो calculation गर दाऊँछा 1 dollar equals to Rs. 126 तेसो बहे devaluation 5% ले नेपाली करेंसी devaluated बही सेगे पचे अब 1 dollar मा Rs. 126 खरीद गरना सकील छा तेसो बहे आई आई नमर कोई अंसर पनी बहो devaluation पचे rate छाई यस्तो हने रेचे 1 dollar equals to Rs. 126 अब थर्ड मा इरनोस how much did he gain or loss बन्चा नितेसलाइ फाइदा बहो की घाटा बहो बहो बन्चा मतलब यो संगा चे शुरूमा 4,50,000 थेओ अब तेसले चे डलार मा कनभाड गर दाचे उसले 4500 डलार पाको थेओ अब उई दिन आउई फेरी निपाली करेंशी चाई devaluate बखो थेओ new rate आई शाग्या थे $1 equals to $126 अब के गर्चा बन्चा बन्चा बखो 4500 डलार लाई चे new rate ले devaluation बहिशा के पचिको rate ले चे एक सेंद गर्चा बने अब निपाली करेंशी आई शागे आमचा तेसको हातमा अब यो अमांट यो अमांट कंपेर गरेरा फाइदाओ की गाटाओ हामी फाइड आट बखो उसांगा चाई 4500 डलार चा अब डिबाली करेंशी आई शागे पचिको rate तो बने पचि अमे निपाली करेंशी मां कनपड गर्शां बने डलार इकोस्ट टो आरेस 126 उसांगा बखो तो 4500 डलार ओ 4500 टाइम्स 126 अब तेसको खल्ती मां चाही कति आयो 5,67,000 अपटर डिबाली करेंशी तेसो बए उसलाइ प्रोफिट कति बह बनी 5,67,000 अईली खल्ती मां बखो शुरू मां ओसंगा कति थियो 5,40,000 माइनस गर्णी बने आमशा 27,000 ये शलाइचे प्रोफिट बखो अमाउंट रो अब तेस्टै फोर नमर मा बन्चा अफटर डिबाली रुपी इव दा बैंक तू पर्सेन कमिशन हाउ मेनी रुपीज उड ही गेन और लास बन्चा डिबहालुएशन बहिशे के पची तेसको खल्ती मा एती पईशा आको थियो अब बैंक लेचाई 2% कमिशन काटे बने मतलब येशको 2% काटे बने बैंक लेचाई 11,300 फोट्टी लाई जान्चा उसंगा बांकी कती हुँँचा बने यो अमाउंट माइनस कमिशन अमाउंट उसंगा अब खल्ती मा एती पईशा आउंचा अब फेरी उसलाइब प्रोफीट हुँँचा कि लोस हुँचा बन्चा को संगा सब्ट्राक्ट गर्ना पर्यों? यो अमाउंट लाई जाई शुरुमा भको अमाउंट संगा सब्ट्राक्ट गर्ना पर्यों 55,660 माइनस 5,040,000 त्यो गरे भने आउंचा 15,660 आजै येसलाइब प्रोफीट हुँचा येथी यो चे हमरो फाइनल याँचारू लग यो वीडियो माचा येत्ति नै टैक्सेशन एन्ड मनी एक्सेशन चैं बेसिक टू एडवांच सिखना मन लागचा वनी धेरै कोईशन सरू प्रैक्टिस गरना मन लागचा वनी माचाई वीडियो लिंक डिस्क्रीप्समा रागच देनेशू धेरै कोईशन सरू त्यस प्रैक्टिस गरना मन लागचा लाग अरको वीडियो माचाई अरको टापिक लेहराव पस्ति देनेशू थैंक्स परवाचें